इंदोर जिले के बेटमा थाना शेतर के अंतरगर छोटे बेटमा गाउ में देर राज चोरों ने तीन घरों को अपना निशाना बनाया चोरों ने तीनों घरों से लाखों रुपे और जेवर पर हाथ साप किया वहीं ग्रामिनों ने बताया कि पिछले महिने भी इनी चोरों ने इसी गाउं में चोरी की थी तब भी धाई से तीन लाग की चोरी हुई थी किन्तु उस समय कोई पकड़ा नहीं गया था बिती रात करीब दो से तीन बजे फिर एक बार चोरों ने यहीं प्रयास किया लेकिन ग्रामिनों ने चोरों को योजना बंद तरीके से चोरी करते चोरों को रंगे हाथ पकड़ लिया और बेटमा पुलीस को सुचना देकर तीन चोरों को पुलीस को सोब दिया बेटमा पुलीस ने तिनों चोरों को अपनी ग्रफत में लिया और चोरों से इनके अन्नी सातियों के बारे में पुस्ताच की जा रही है बेटमा से सूर्य वंशी की रिपोर्ट दो पेटे गाये हुई है इसमें एक तो यहीं पर नीचे मिल गई पास में रूम के और एक पेटी वो लोग लेके निकल गए थे और रात को दो बज़े के आसका जैसे मेरी जिन्द खुली मैंने अपने दरवाजा खुला टाइट चालू की तो चोर दोनों भग गाए मुझे आसंगा अगार में नहीं उठता या में दरवाजा नहीं खुलता तो शायद मेरी दादी के साथ को बड़ी वार्दात भी हो सकते थी क्योंकि उनके पास पेरों में भी कोई चांदी की जूलरी पेंट रही और पुछ उनकी जम्मा पुंजी थी और उसकी जूलरी थ पेले गाउं में वार्दात हो चुकी हाँ इसके पहले भी मेहने पहले हमारे याँ घर में करते हो रंगे में पकड़ाए गए